पाकिस्तान में गनेश मंदर तोड़े जाने के विरोध में, शिवसिना हिंदुस्तान ने मध्यप्रदेश के मंसौर जिले में फूका पाकिस्तान का पुतला, तथा पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारों के साथ पाकिस्तान को दी खुली चेताबनी आप देख रहे हैं YMS News 24 आईए देखते हैं आज की खबर मंसौर मध्यप्रदेश से व्यूरोचीप बंटू यादवेवम शेर सिंजी पवार के साथ पाकिस्तान के इसलामाबाद के रहीम यार इलाके में हिंदूों के प्रथम पूजनिय भगवान श्री गनेश जी के मंदर तोड़े जाने के विरोध में शिवसेना हिंदूस्तान के राष्ट्रिय अध्यक्ष पवंजी गुपता के आदेशा नुसार पूरे देश में पाकिस्तान का पुतला जलाने का कार्यक्रम जारी है उसी कड़ी में आज मंसौर शिवसेना हिंदूस्तान मध्यप्रदेश प्रमुक नाहर सिंग गौर के नेत्रित्व में हिंदूस्तान प्रदेश का र्याले के सामने पाकिस्तान का पुतला जलाकर भारत सरकार से पाकिस्तान के उपर अंतराष्ट्रिय दबाव बनाने की शिवसिना हिंदुस्तान ने मान करी है जिससे पाकिस्तान में रह रहे हिंदू परिवार सुरक्षित रह सके एवं वहां के धार्मिक्स थल सुरक्षित रह सके आए दिन पाकिस्तान में हिंदू परिवारों के उपर हमले होते हैं वहां के हिंदू धार्मिक स्थलों के साथ चेल छाड की जाती है हिंदू बेहन बेटियों के साथ शोशन किया जाता है ऐसी घटनाएं आए दिन वहां होती रहती है पाकिस्तान में ऐसी घटनाओं की पुनरावरित्ती ना हो शिवसेना हिंदुस्तान भारत सरकार से यह मांग करती है आए दिन हिंदुों को की बहन बेटियों का धर्मांतल किया जाता है उनको घरों से जबन उठाकर ले जाता है उनका सोशन किया जाता है और पाकिस्तान के अंदर हमारे देवी देवताओं के जित्ते भी धार्मी किस्तल है उन्हें छती पोचाई जाती है भारत सरकार से अब स पाकिस्तान के इसलामाबाद के लोहार और हमारे हिंदू के प्रतम पुजनी वगवान स्री गनेज जी के मंदीर तोले गए हैं उसी कड़ी में हमारे सीर्षणा हिंदूस्तान के राष्टी अध्यक्स पवंजी गुपता के आदेश अनुसार पूरे भारत में पाकिस्तान के पुद्ले जलाने का कायकरम जारी है उसी कड़ी में आशीव सेना हिंदुस्तान मद्यपरदेश द्वारा पाकिस्तान का पुदला जलाये गया और भारत सर्कार से मांग की गई कि वहाँ पाकिस्तान के उपर अंताराश्टि दवाव बनाए कि महाकिस्तान के अंदर जो हमारे हिंदु परिवार रह रहे हैं, अल्फ तंक्य की रूप में रहे हैं, उनके साथ इनेतिया हो रही है, यदू बवन बेटों के साथ छेड़ सा रहा रहे हैं कि अंधर अलेकर जाय। ये मारी सीव शेना हिंदुस्तान की भारत सरकार से मांगे।